अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. देखिए दोस्तों, इस वीडियो में आज आप लोग को हम बताएंगे pillow cover banane ka tarika और गोटा पट्टी किस तरीके से लगाया जाता है पिलो कवर में, वो सब कुछ हम इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों आप लोग को हम बता दें कि इसकी बेडशीट की कटिंग और स्टिचिंग हमने सब कुछ पिछली वीडियो में अपलोड कर दिया है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कटिंग की भी और स्टिचिंग की भी, तो आप लोग वहाँ से जाके वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो देखने से पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं या हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग देख सकें हमारी हर नई वीडियो। तो दोस्तों आप लोग को बता दें हमारा जो पिलो कवर है हमने उसी डिज़ाइन का ये पिलो कवर तैयार किया है, दो डिज़ाइन आपस में जोड़ के। तो हम इसकी इस मतलब पिलो कवर इसका बनाएंगे। तो ये हमारे ऊपर का हो गया। तो हमने ऊपर में कुछ पट्टियों को लगाने के लिए हमने कट किया है, तो पहले से हमने कट कर लिया है। तो हम आप लोग को इसकी नाप और लंबाई चौड़ाई आप लोग को हम दिखा दे रहे हैं, तो किस तरीके से हमने लिया है इस नाप को। तो देख सकते हैं आप लोग, हमने इसकी चौड़ाई ली है, लंबाई हमारी है साढ़े तीन इंच और इस ये चौड़ाई हमारी है तो आप लोग देख सकते हैं साढ़े बारह इंच हमारी है। तो इसकी चौड़ाई है साढ़े बारह इंच। तो ये हमारी जो पीस है वो लंबाई में हम लगाएंगे। तो ये भी हमारा दो पीस हमने लिया है और ये हमारी चौड़ाई में लगेगी। तो आप लोग देख सकते हैं ये हमारी जो पिलो कवर की चौड़ाई है उसमें हम लगाएंगे। तो हमारी ढाई इंच की इसकी चौड़ाई है और लंबाई आप लोग को हम दिखा दें तो इसकी लंबाई आप लोग को देख सकते हैं। तो इस तरीके से हम नाप के नीचे तक लाएंगे तो हमारी देखिए बाईस इंच है। तो बाईस इंच की हमने कपड़ा लिया है पट्टी को। तो हमारी जो पिलो कवर होगी वो हमारी होगी इक्कीस इंच की लंबी और चौड़ी होगी पंद्रह इंच की। तो पिलो कवर हमारी इतनी लंबी चौड़ी होगी। तो आप लोग देख सकते हैं हमने येलो कलर का जो लिया है इसका गोटा पट्टी बनाएंगे, पिलो कवर में लगाएंगे तो बहुत ही प्यारी लगेगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये हमारा है सवा दो इंच का, इसकी लंबाई चौड़ाई है सवा दो इंच और लंबाई हमें जितना पिलो कवर हमारा होगा उससे दो चार इंच लंबा लेना हमें। तो ये हमारा पीछे का है, तो हमने पीछे का दो पीस लिया है। तो जिस तरीके से रेडीमेड में रहता है बिल्कुल वही बनाएंगे हम। तो इसकी चौड़ाई देख सकते हैं आप लोग, तो सोलह इंच की है। तो सोलह इंच हमने लिया है तो पंद्रह इंच का पिलो कवर होगा। और ऊपर से हम नीचे तक नापेंगे इसकी लंबाई तो अट्ठारह इंच की है। तो हमने अट्ठारह इंच का हमने लिया है तो इसमें दो पीस लगाएंगे तो एक पीस और हमारा है। तो देख सकते हैं इसकी लंबाई चौड़ाई आप लोग को हम दिखा दे रहे हैं। तो इसकी लंबाई है सोलह इंच, चौड़ाई सोलह इंच है, सॉरी चौड़ाई सोलह इंच हमने लिया है। और इसकी लंबाई देख सकते हैं आप लोग आठ इंच है। तो हमने इसमें एक्स्ट्रा लिया है कपड़ा, चार इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो सिलते वक्त आप लोग देखिएगा कि हमारा जो एक्स्ट्रा है किधर लगेगा। तो एक्स्ट्रा लेना है आपको पिलो कवर में, पीछे का चार इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है, लंबाई के हिसाब से चार इंच एक्स्ट्रा हमारा है, लंबा है चार इंच ज़्यादा है। तो चलिए दोस्तों आप लोग को दिखाते हैं स्टिचिंग करना। तो ये हमारा पिलो कवर का जो डिज़ाइन है इसके ऊपर और हम पट्टी को लगाएंगे तो जो हमारी छोटी वाली पट्टी है पहले उसको लेंगे, चौड़ाई वाली पट्टी, लंबाई वाली पट्टी हम लेंगे पहले, लगाएंगे इस तरीके से। देखिए ऊपर से नीचे तक हम लगा लेंगे। तो एक तरफ की हमारी लंबाई में पट्टी लग चुकी है इस तरीके से। फिर दोबारा से हम दूसरी वाली पट्टी को लेंगे, लंबाई में इस तरीके से हम लगा देंगे। तो हमारी जो पिलो कवर की लंबाई है पूरी हो जाएगी जितना हमें चाहिए। फिर दोबारा से हम किनारे किनारे पे चौड़ाई में लगाएंगे पट्टी, जो लंबी वाली हमारी पट्टी है तो उसको लेंगे और ऊपर से नीचे तक हमें ले लेना है सिलाई। तो दोस्तों आप लोग अपनी डिज़ाइन बनाने के बाद अपना पिलो कवर जितना लंबा बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से पट्टी को कट कर लें नाप के। तो हमने इस तरीके से लगा लिया है, हमारा तीन तरफ हो गया है। अभी एक तरफ हमारा बाकी है चौड़ाई में, तो इधर भी हम लगा लेंगे इस तरीके से और ऊपर से नीचे तक हम सिलाई को लगा लेंगे। तो दोस्तों हमारी जो पिलो कवर की लंबाई चौड़ाई है तो हमारी बराबर हो जाएगी। तो इस तरीके से देखिए हमने सभी पट्टियों को लगा लिया है, ज्वाइंट कर लिया है। तो इस तरीके से हमारा हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें गोटा पट्टी लगाएंगे। तो किस तरीके, तो आपको बताएंगे किस तरीके से गोटा पट्टी लगाया जाता है। तो हमारा गोटा पट्टी का कपड़ा है, देख सकते हैं आप लोग, हमने इसको लिया है। तो क्या करेंगे, हमारा दो पीस है ये, तो हम इसको आपस में जोड़ देंगे तो हमारा हो जाएगा। और उसके बाद थोड़ा सा किनारे है जो हमारा, उसे काट के बराबर कर देंगे। उसके बाद इसको हम लगाएंगे पिलो कवर के किनारे किनारे। तो किस तरीके से गोटा पट्टी लगाया जाता है आप लोग जरूर देखें, बहुत ही प्यारी लगती है गोटा पट्टी लगाने के बाद पिलो कवर। तो इस तरीके से किनारे को हम कट कर लेंगे। तो ये हमारा पिलो कवर है, तो आप लोग देख सकते हैं। आप लोग मतलब चाहे चाहे कहीं से भी मतलब शुरू कर सकते हैं सिलाई, जहाँ से आपका दिल करे। तो हम इस तरीके से इसे डबल फोल्ड करेंगे। देखिए इसे हमें डबल फोल्ड करना है और इस तरीके से हम रखेंगे। तो थोड़ा सा कम से कम डेढ़ दो इंच छोड़ देंगे हम, कि जब हमारा कपड़ा ज्वाइंट हो तो जुड़ सके आपस में। तो इस तरीके से देखिए हम थोड़ा सा प्लेट चुन्नट बनाएंगे, यानी प्लेट बनाएंगे, थोड़ा सा प्लेट डालेंगे। तो चुन्नट हमें लगाना है इस तरीके से। देखिए थोड़ा इस तरीके से चुन्नट हम लगा देंगे। और जब चुन्नट लगाएंगे तो अच्छी तरीके से हम लगाएंगे, पतली चुन्नट लगाएंगे, ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। तो हम पतली से चुन्नट लगा देंगे। उसके बाद जो हमारा कोना है, कोने पे जो हमारी पट्टी है, गोटा पट्टी, उसे हम कट करेंगे थोड़ा सा कोने पे, बिल्कुल जहाँ से हमें मतलब सिलाई लगाना है वहीं से कोने पे कट कर देंगे, क्योंकि हमारा जो गोटा पट्टी का कपड़ा होगा मुड़ते वक्त आसानी से घूम जाएगा। जिस घुमाएंगे हम तो अच्छी तरीके से घूम जाएगा। तो इस तरीके से कट लगा देंगे तो घुमाने में हमारे जो पिलो कवर को घुमाएंगे गोटा पट्टी को तो आसानी से अच्छे तरीके से घूम जाएगा। देख सकते हैं गोटा पट्टी कितना अच्छे से घूम गया। फिर दोबारा से एक प्लेट लगाएंगे, चुनट लगाएंगे एक, इस तरीके से देखिए। तो एक चुनट इधर से एक चुनट उधर से लगा लेंगे हम और इस तरीके से सिलाई को हम गोटा पट्टी को लगाते हुए दोबारा से कोने तक आएंगे। तो बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से हमने पहले लगाया चुनट बनाया इस तरीके से, तो इस तरीके से चुनट को हम बना देंगे। इधर से एक बनाना है हमें और एक इधर से बनाना है, तो पहले हम एक बना देंगे इस तरीके से देखिए, और कट लगा देंगे। तो कट ध्यान से लगाएं, थोड़ा कट लगाएं, जितना हमें सिलाई में दाबना है कपड़े को बिल्कुल उतना ही कट लगाना है। तो घुमाने में बहुत ही आसानी से घूम जाएगा कट लगाने के बाद। तो इस तरीके से इधर भी हम चुनट लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हमने दोनों तरफ लगा लिया है, यहाँ पर कट भी लगा लिया। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमारा कोना बन गया है।
तो दोस्तों इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे। तो आप लोग को बता दें जिस तरीके से हमने दोनों कॉर्नर पे चुनट लगा लिया, इसी तरीके से इधर भी हम कोना को बनाएंगे अच्छे तरीके से कट लगा करके और चुनट लगा करके। तो दोस्तों इस तरीके से हमें चारों तरफ सिलाई कर लेना अच्छे तरीके से। तो दोस्तों हमने दोनों तरफ लगा लिया है और इस तरीके से देखिए हम जहाँ पे हमें ज्वाइंट करना है, जहाँ से हमने सिलाई शुरू किया है बिल्कुल वहाँ हम आ चुके हैं। तो हम क्या करेंगे, दोनों पीस को इस तरीके से पकड़ेंगे और देख लेंगे कि हमारा जितना मतलब सिलाई लेने के बाद कितना एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है उसे काट के बाहर निकाल देंगे और सिलाई जितना हमें लेना है उतना हम छोड़ देंगे, क्योंकि सिलते वक्त हमारा अच्छे तरीके से बैठ जाए और पिलो कवर में अच्छे से आसानी से आ जाए। तो हम सिलाई के लिए कपड़ा एक्स्ट्रा ले लिए हैं। उसके बाद और जितना भी हमारा निकल रहा था बाहर हमने उसको कट कर दिया और इसको इस तरीके से दोनों को आपस में ज्वाइंट कर देंगे। ज्वाइंट करने के बाद इसकी हम सिलाई लेंगे। तो इस तरीके से हम देखिए ज्वाइंट कर देंगे। ज्वाइंट करने के बाद इस तरीके से हम दोबारा से उस पर सिलाई लगा देंगे। तो हमारा अच्छे तरीके से पूरे पिलो कवर के किनारे किनारे अच्छे तरीके से ज्वाइंट हो जाएगी। तो देख सकते हैं आप हमारा कॉर्नर किस तरीके से बना है। तो अब हम क्या करेंगे, आगे पूरा हमने गोटा पट्टी को पहले लगा लिया है। अब उसके ऊपर हम लगाएंगे पीछे वाला जो हमारा कपड़ा है, जो हमारा पीछे वाला है उसको लगाएंगे। तो इस तरीके से देखिए हम रखेंगे तो हमारा पीछे वाला दो पीस है, आप लोगों ने देखा। तो पहले आप लोग को बता दें जो हमारा किनारी है, देखिए हमारा आगे का, तो अगर आप लोग के पास किनारी ना हो तो आप लोग सिलाई भी कर सकते हैं। तो हमारा किनारी है तो हम सिलाई नहीं लगाएंगे। तो चलिए दिखाते हैं किस तरीके से हमें सिलाई करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, हमारा किनारी वाला है ऊपर करेंगे, बिना किनारी वाला देखिए इस तरीके से नीचे करेंगे। तो इस तरीके से कॉर्नर से पकड़ लेंगे और हम पलट पकड़ने के बाद पलट देंगे, क्योंकि ये जो हमारा सिलाई है उसे में दिखना चाहिए। तो हम जो हमारा नीचे वाला पल्ला है उसे नीचे रखेंगे, ऊपर वाला जो पीस हमारा है ऊपर ही रखेंगे। तो देखिए सिलाई करते वक्त आपको ध्यान दें कि जो हमारा कॉर्नर है, जो कोने का देखिए हमारा है चुनट, उसे अच्छी तरीके से पकड़ लेंगे, क्योंकि हमारा सिलाई में दबने ना पाए। और सिलाई करते हुए ध्यान दें आप लोग कि जो हमारा सिलाई हमने किया है, गोटा पट्टी को लगाया है, उस सिलाई के बाहर ना सिलाई हो, सिलाई के अंदर ही हो, नहीं तो हमारी जो गोटा पट्टी की सिलाई होगी वो पिलो कवर सीधा करने के बाद दिखाई देगी। तो इसी वजह से हमें मतलब पिलो कवर को उल्टा सिलाई करना पड़ रहा है इधर से। तो इस तरीके से हमें सिलाई लेना है। तो कोने तक आएंगे तो फिर इस कपड़े को हम अच्छे तरीके से नीचे वाला जो गोटा पट्टी वाला है उसे अच्छे तरीके से बराबर कर देंगे, क्योंकि हमारा सिलाई में दबने ना पाए। तो इसी तरीके से हमें आराम आराम से गोटा पट्टी की सिलाई जो है उसके बाहर मतलब उसके अंदर ही हमें सिलाई लेना है, बाहर नहीं करना है। तो इस तरीके से तो, तो दोस्तों हमने यहाँ तक आ गए हैं। तो हमारा जो नीचे का आप देख सकते हैं, जो हमारा नीचे वाला पल्ला हमारा है, तो इस तरीके जो हमारा छोटा वाला पीस है उसे लेंगे। तो इस पर हम रखेंगे, उसके देखिए इस तरीके से हम नीचे से रखेंगे और ऊपर वाला जो पीस हमारा है ऊपर ही रहेगा और ये छोटा वाला जो पीस हमारा नीचे रहेगा। तो इस तरीके से देखिए हम रख लेंगे, यहाँ से कोने पे बराबर कर लेंगे और नीचे जो हमारा कपड़ा होगा उसे अच्छे तरीके से बराबर करते हुए हम अच्छे तरीके से सेट कर लेंगे, क्योंकि हमारा कपड़ा मतलब बाहर ना निकलने पाए, अच्छे तरीके से सेट हो जाए। तो आप लोग ज़रूर समझ पा रहे होंगे। नीचे का देखिए इस तरीके से जिस तरीके से हमने रखा है बिल्कुल आप उसी तरीके से रखें। और इधर हम कोने पे दोनों पीस को पकड़ लेंगे और हमारा कपड़ा इधर उधर ना निकले। और कोने पे ध्यान दें कि हमारा जो गोटा पट्टी वाला पीस है वो दबने ना पाए, जो हमारी चुनट है।
और इस तरीके से सिलाई करते हुए दोबारा से हम आएंगे। तो चारों तरफ हमें इसी तरीके से सिलाई करना है। तो ये हमारा आगे का है, मतलब आगे का जिस तरीके से हमें पिलो कवर डालना है। तो फिर इधर हम आएंगे तो नीचे का कपड़ा फिर से हमें देखना है। देखिए छोटा वाला पीस हमारा नीचे है, बड़ा वाला पीस ऊपर है। तो इस नीचे का भी सेट करेंगे हम। तो देखिए यहाँ से हम कोने से फिर उसी तरीके से कपड़े को पकड़ेंगे और नीचे का कपड़ा अच्छे तरीके से बराबर करते हुए देखिए यहाँ तक हम आएंगे और कपड़े को अच्छे तरीके से सेट कर देंगे। जहाँ हमारा सेट होगा बिल्कुल वहीं पे हम सेट कर देंगे। हमारा कपड़ा झोल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फिटिंग होना चाहिए, तभी अच्छी बनेगी पिलो कवर। तो आप लोग को ज़रूर समझ में आया होगा हमारा बताने का तरीका। तो इस तरीके से हम सिलाई करते हुए ऊपर तक आ जाएंगे, जहाँ से हमने सिलाई को शुरू किया है बिल्कुल वहाँ तक हम आ जाएंगे। इस तरीके से देखिए हमारी सिलाई जो है पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों हमारी जो सिलाई है पूरी हो गई है, देख सकते हैं आप लोग अच्छे तरीके से हमने सभी किनारे किनारे पे लगा लिया है। तो पीछे का भी आप लोग देख सकते हैं, देखिए इस तरीके का हमारा बना है। तो इस तरीके से हमने बना लिया है। तो हम पिलो कवर को सीधा कर लेंगे वहीं से, देखिए यहाँ से हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद तो हमारा जो चारों कॉर्नर है अच्छे तरीके से देखिए बाहर निकाल देंगे। तो दोस्तों हमने एक पिलो कवर में और बनाया है इस तरीके से गोटा पट्टी, तो दूसरे तरीके से हमने लगाया है। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा हमारे चैनल पे जाके। तो इस तरीके से हम सभी कॉर्नर को बाहर निकाल देंगे। बाहर निकालने के बाद सभी अच्छे तरीके से हम सेट कर देंगे। सेट करने के बाद हमें इस पर किनारे किनारे पे हमें सिलाई लगाना है। तो देख सकते हैं आप लोग हमारा पीछे का इस तरीके से बना है। सीधा करने के बाद देख, देख सकते हैं इस तरीके से, देखिए बिल्कुल रेडीमेड की तरह है। रेडीमेड में बिल्कुल ऐसा ही बना होता है पिलो कवर में। तो हम दोस्तों सीधा करके ऊपर की तरफ से हमें किन, बिल्कुल किनारे पे ही सिलाई को लगाना है, क्योंकि जो हमारा गोटा पट्टी है वो सेट हो जाएगा अच्छे तरीके से। इस तरीके से देखिए नीचे का कपड़ा भी आप लोग अच्छे तरीके से खींचते जाएं कि हमारा कपड़ा मतलब मुड़े ना, सिकुड़े ना नीचे की। तो दोनों तरफ का कपड़ा सेट करते हुए अच्छे तरीके से किनारे पे हमें चारों तरफ सिलाई को अच्छे तरीके से हमें पूरा लगा लेना है। तो दोस्तों हमने सभी चारों तरफ सिलाई को लगा लिया है। यहाँ पर हमने सिलाई को लॉक कर दिया है जहाँ से हमने सिलाई किया था, शुरू किया था। तो आप लोग देख सकते हैं हमने हमारी जो चारों तरफ की पिलो कवर है बिल्कुल अच्छी तरीके से हमने किनारे पे सिलाई को लगा लिया। तो हमारी पिलो कवर बिल्कुल रेडी हो गई है, तैयार हो गई है। तो हम क्या करेंगे, पिलो कवर को प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद आप लोग को दोनों पीस दिखाएंगे एक ही साथ कि किस तरीके से हमने दोनों पिलो कवर को बनाया है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग हमारे दोनों पिलो कवर को हमने इस तरह से दोनों को रेडी कर लिया है, प्रेस कर लिया। प्रेस करने के बाद आप लोग को दिखा रहे हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही प्यारी, बहुत खूबसूरत हमारी जो पिलो कवर है बन के तैयार हुई है। और इसका बेडशीट भी बहुत ही प्यारी लगती है। तो आप लोग को इसका हम बेडशीट भी दिखा रहे हैं पिलो कवर के साथ किस तरीके से हमारा बेडशीट लग रहा है, कितनी प्यारी बनी है, देख सकते हैं आप लोग। तो हमारी जो बेडशीट है और इसका पिलो कवर दोनों को हम साथ में दिखा दे रहे हैं आपको। तो देख सकते हैं आप लोग बिल्कुल हमारी जो बेडशीट है कंप्लीट हो गई है, बहुत ही प्यारी बन लग रही है, बहुत ही खूबसूरत भी है।
दोस्तों आप लोग को भी बहुत पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये बेडशीट मंगवाना है या फिर बनवाना है अपने पसंद के अनुसार तो आप लोग बनवा सकते हैं, हमें ऑर्डर दें, हम आप लोग के लिए ज़रूर बनाएंगे। और हमारे चैनल में भी बहुत सारे बेडशीट हैं, अगर आप लोग को उनमें से कोई बनवाना है तो बनवा सकते हैं। दिए गए WhatsApp number पे आप लोग कांटेक्ट करें या फिर व्हाट्सएप करें। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो आप लोग को नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। पसंद आई हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय।